Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात करें हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स पिनेकल और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है 19 मार्च 2022। हमारे दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था, 44वें फीडे शतरंज ओलंपियाड की मेजबानी कौन सा भारतीय शहर करेगा? तो इसका सही जवाब था चेन्नई। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि किस राज्य ने 2017-19 के लिए सबसे कम मातृ मृत्यु अनुपात एमएमआर दर्ज किया है? तो इसका सही जवाब था केरला। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन के लिए, किस देश ने इंस्टाग्राम के विकल्प के रूप में picture sharing application Rossgram launch करने की घोषणा की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, रूस। डिटेल्स देख लो। तो रूसी टेक उद्यमी घरेलू बाजार में एक तस्वीर साझाकरण एप्लीकेशन रॉसग्राम लॉन्च करने के लिए तैयार है। रूस यूक्रेन जंग के चलते रूस में इंस्टाग्राम के इस्तेमाल पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है। नई सेवा रॉसग्राम 28 मार्च को शुरू की जाएगी और इसमें कुछ कंटेंट के लिए क्राउड फंडिंग और पेड एक्सेस जैसे एडिशनल फंक्शंस होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पांचवें बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका सही जवाब है option number B, Sri Lanka. Details देख लो। तो पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 30 मार्च को श्रीलंका में होगा और यह भौतिक या भाषी स्वरूप में हो सकता है। बिम्स्टेक तटीय नौवहन समझौते, मोटर वाहन समझौते की स्थिति की समीक्षा करेगा और उन्हें जल्द से जल्द अंतिम रूप देने की दिशा में काम करेगा। सात सदस्य देशों के नेताओं द्वारा परिवहन कनेक्टिविटी के लिए बिम्स्टेक मास्टर प्लान, आपराधिक मामलों में पारस्परिक कानूनी सहायता पर बिम्स्टेक कन्वेंशन और बिम्स्टेक चार्टर को मंजूरी देने की संभावना है। पिछला शिखर सम्मेलन 2018 में नेपाल में हुआ था, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अन्य सदस्य देशों के नेता मौजूद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अंतर्राष्ट्रीय सूरज कुंड शिल्प मेला 2022 का थीम देश कौन सा देश है? तो इसका सही जवाब है option number D, Uzbekistan. Details देख लो। तो इंटरनेशनल सूरज कुंड क्राफ्ट मेले का आयोजन फरीदाबाद हरियाणा में 19 मार्च से 4 अप्रैल तक हो रहा है। इसमें थीम स्टेट जम्मू कश्मीर है, तो पार्टनर कंट्री उज्बेकिस्तान को बनाया गया है। यह दोनों ही अपनी कला और संस्कृति का प्रदर्शन मेले में करेंगे। इसमें 1100 के करीब कलाकार भी आएंगे। 19 मार्च को मेले का उद्घाटन हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल और राज्यपाल बंदारू दत्तात्रेय करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 2022-23 के लिए सी डबल आई दक्षिणी क्षेत्र के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर इसका option number B Suchitra K Ella. Details देख लो। तो सी डबल आई यानी कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री ने अनाउंस किया है कि भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड की को फाउंडर और joint managing director Suchitra K Ella को 2022-23 के लिए सदर्न रीजन के लिए चेयरपर्सन इलेक्ट किया गया है। वहीं वॉल्वो ग्रुप इंडिया बैंगलोर के प्रेसिडेंट और मैनेजिंग डायरेक्टर कमल बाली को डिप्टी चेयरमैन इलेक्ट किया गया है। यहाँ पर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की बात करें तो भारत बायोटेक ने हाल ही में एक नए तपेदिक टीके के विकास, निर्माण और विपणन के लिए एक स्पेनिश बायोफार्मास्यूटिकल फर्म बायोफेब्री के साथ साझेदारी की है। टीबी के नए टीके एमटीबी वैक का निर्माण और विकास बायोफेब्री द्वारा किया जा रहा है, जो ट्यूबरक्लोसिस वैक्सीन इनिशिएटिव के निकट सहयोग से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस देश की कैरोलिना बिलावस्का मिस वर्ल्ड 2021 बनी? तो इसका सही जवाब है option number C Poland. Details देख लो। तो मिस पोलैंड कैरोलिना बिलावस्का जो वर्तमान में प्रबंधन में मास्टर डिग्री के लिए अध्ययन कर रही हैं, ने सैन जुआन प्यूर्टो रिको में प्रतिष्ठित मिस वर्ल्ड 2021 का ताज जीता। यूएस आधारित भारतीय अमेरिकी Shri Saini Miss World 2021 event में फर्स्ट रनर अप हैं। मिस इंडिया वर्ल्ड 2020 मनासा वाराणसी ने मिस वर्ल्ड 2021 में भारत का प्रतिनिधित्व किया। वह शीर्ष तेरह प्रतियोगियों में पहुंची, लेकिन टॉप सिक्स फाइनलिस्ट में जगह नहीं बना सकी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए इकतीसवें जीडी बिरला पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर इसका option number C professor Narayan Pradhan. Details देख लो। तो प्रोफेसर नारायण प्रधान को भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए इकतीसवें जीडी बिरला पुरस्कार के लिए चुना गया है। उनका शोध कार्य प्रकाश उत्सर्जक अर्धचालक नैनोक्रिस्टल के रसायन विज्ञान और भौतिकी को समझने पर केंद्रित था। उन्होंने इन छोटे प्रकाश सामग्री के नए आकार को डिजाइन करने में मदद करने के लिए क्रिस्टल मॉड्यूलेशन में अपनी विशेषज्ञता प्रदान की है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो भारतीय विज्ञान शिक्षा और अनुसंधान संस्थान पुणे के भौतिक विज्ञानी दीपक धर को बोल्ट्जमन पदक के लिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फसल विविधीकरण सूचकांक का उपयोग करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब है option number B Telangana. Details देख लो। तो देश में पहली बार तेलंगाना ने फसल विविधीकरण पैटर्न को एक सूचकांक के रूप में दर्ज करना शुरू कर दिया है। फसल विविधीकरण सूचकांक के अनुसार राज्य 77 किस्मों को उगाता है, जिसमें लगभग 10 फसलें होती हैं, जिनमें ज्यादातर अनाज विविधीकरण के लिए पसंद किया जाता है। यह सूचकांक राज्य में भविष्य में फसल विविधीकरण के लिए आधार का काम करेगा। सूचकांक का प्रारंभिक मूल्य एक है।
यह एक फसल के लिए समर्पित कुल खेती वाले क्षेत्र के अनुपात का प्रतिनिधित्व करता है। राज्य के कई जिलों में सूचकांक मान जीरो से पांच के बीच है और स्कोर जितना अधिक होगा कृषि विविधीकरण उतना ही अधिक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ब्लूमबर्ग की हालिया रिपोर्ट के अनुसार बाजार पूंजीकरण के मामले में भारत के इक्विटी बाजार विश्व में किस स्थान पर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर इसका option number A, fifth. Details देख लो। तो बाजार पूंजीकरण पर ब्लूमबर्ग के हालिया आंकड़ों के अनुसार पहली बार भारत के इक्विटी बाजार ने बाजार पूंजीकरण के मामले में दुनिया के शीर्ष पांच में प्रवेश किया है। कुल विश्व बाजार पंजीकरण 109.22 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर है। इसमें टॉप किया है यूएस ने with USD 47.32 trillion, followed by China USD 11.52 trillion, then Japan USD 6 trillion, fourth position पर है हांगकांग विद यूएसडी 5.55 ट्रिलियन और पांचवा रैंक है इंडिया का विद यूएसडी 3.21 ट्रिलियन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सरकार ने सहायक ऋण के लिए क्रेडिट गारंटी योजना को डैश तक बढ़ा दिया है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 31 मार्च 2023। डिटेल्स देख लो। तो सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमियों के उत्थान के लिए सरकार ने अधीनस्थ ऋण के लिए क्रेडिट गारंटी योजना को 31 मार्च 2023 तक बढ़ा दिया है। इस योजना को सरकार द्वारा 1 जून 2020 को आत्मनिर्भर भारत प्रोत्साहन पैकेज के हिस्से के रूप में अनुमोदित किया गया था और उसी वर्ष 24 जून को तनावग्रस्त एमएसएमई के प्रमोटरों को ऋण देने वाले संस्थानों के माध्यम से ऋण सुविधाएं प्रदान करने के लिए लॉन्च किया गया था। इसके अलावा फरवरी में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने भी घोषणा की कि आपातकालीन क्रेडिट लाइन गारंटी योजना को 31 मार्च 2023 तक बढ़ा दिया गया है। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए, किस भारतीय अमेरिकी को यूएस कोविड प्रतिक्रिया प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर इसका option number D, Ashish Jha. Details देख लो। तो भारतीय अमेरिकी चिकित्सक आशीष झा को यूएस कोविड रिस्पांस प्रमुख नियुक्त किया गया। श्री झा जेफ जिन्स की जगह लेंगे, जिन्होंने अब तक बाइडेन प्रशासन की महामारी प्रतिक्रिया का नेतृत्व किया है। झा बिहार के मधुबनी से हैं। उन्होंने हार्वर्ड मेडिकल स्कूल से मेडिकल की डिग्री पूरी की। 2020 में वह Brown University School of Public Health के डीन बने। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो इंस्टाग्राम को ऑल्टरनेटिव रॉसग्राम रशिया लॉन्च करेगा। फिफ्थ बिम्स्टेक समिट की मेजबानी श्रीलंका करेगा। इंटरनेशनल सूरज कुंड क्राफ्ट मेला 2022 के लिए थीम कंट्री है उज्बेकिस्तान। 2022-23 के लिए C double I southern region के चेयरपर्सन बने हैं सुचित्रा के एला। पोलैंड की कैरोलिना बिलावस्का मिस वर्ल्ड 2021 बनी है। साइंटिफिक रिसर्च के लिए इकतीसवें जीडी बिरला पुरस्कार के लिए प्रोफेसर नारायण प्रधान को चुना गया। क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन इंडेक्स यूज करने वाला फर्स्ट स्टेट बन गया है तेलंगाना।
In terms of market capitalisation India की इक्विटी मार्केट फिफ्थ पोजीशन पर है। सबॉर्डिनेट डेट के लिए क्रेडिट गारंटी स्कीम को 31 मार्च 2023 तक बढ़ा दिया है और यूएस कोविड रिस्पांस चीफ बने हैं आशीष झा। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, कौन सा उपन्यास अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार की लॉन्ग लिस्ट में शामिल होने वाला पहला हिंदी उपन्यास बना है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने के लिए किस तारीख को अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में घोषित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। हमारे दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see you in my next session.